हेलो दोस्तों, मैं हूं समीर और स्वागत है आपका books summary club में। आज की इस वीडियो में हम morgan housel द्वारा लिखी गई book the psychology of money के बारे में बात करने वाले हैं। ये एक ऐसी अनोखी बुक है जिसे मैं बार बार पढ़ता हूँ क्योंकि मेरे लिए ये one of the best book है सारी कैटेगरीज में। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें क्योंकि इस वीडियो में मैं वो सारी अमेजिंग स्ट्रेटजी शेयर करूँगा जो मैंने इस बुक से सीखी हैं। रोनाल्ड रीड एक सफाई कर्मचारी थे जिन्होंने 25 साल तक एक पेट्रोल पंप पर काम किया। ये अपनी फैमिली के पहले बच्चे थे जिन्होंने हाई स्कूल तक पढ़ाई की, जिसका मतलब है 12वीं तक पढ़ना, और साथ ही साथ इन्होंने 17 साल जेसी पैनी में एज अ फ्लोर क्लीनर काम किया। लेकिन 2014 में जब इनकी डेथ हुई 92 की एज में, तो ये न्यूज़ की हेडलाइन बन गए थे यूएस में। 2014 में 2.8 मिलियन लोग मरे थे यूएस में, लेकिन उनमें से रोनाल्ड रीड ही क्यों मरने के बाद फेमस हो गए? क्योंकि इनके बैंक अकाउंट में कुल 8 मिलियन डॉलर थे, जिसे अगर आप इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करोगे तो वो ऑलमोस्ट बनते हैं 58 करोड़ 32 लाख रुपीस। उन्होंने 2 मिलियन डॉलर अपने स्टेप किड्स के लिए छोड़े और बाकी 6 मिलियन डॉलर अपने घर के पास एक हॉस्पिटल और लाइब्रेरी को डोनेट कर दिए। अगर आप मेरी तरह ये सोच रहे हैं कि रोनाल्ड रीड के पास इतने पैसे कहाँ से आए, तो उन्होंने बस ब्लू चिप स्टॉक्स में इन्वेस्ट किया था और सालों तक उन्हें कंपाउंड होने दिया, जो 8 मिलियन डॉलर में कन्वर्ट हो गए। अब आप ये पूछेंगे कि ब्लू चिप स्टॉक किसे कहते हैं, तो ब्लू चिप स्टॉक्स उन स्टॉक्स को कहते हैं जो ब्लू चिप कंपनी द्वारा इशू किए जाते हैं। ब्लू चिप कंपनीज उन कंपनी को कहते हैं जिनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन ज़्यादा होती है और साथ ही साथ मार्केट रेपुटेशन भी काफ़ी हाई होती है, जिस कारण उनके शेयर्स की प्राइस भी ज़्यादा होती है। जैसे इंडिया की ब्लू चिप कंपनी का एग्जाम्पल कुछ इस तरह होगा, जैसे कि Tata Consultancy Services Limited, HDFC Bank Limited, Hindustan Unilever Limited, Asian Paints. अब मैं आपके साथ एक रियल लाइफ स्टोरी शेयर करता हूं जिसका नाम है रिचर्ड फुस्कोन। रिचर्ड एक MBA graduate थे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से, जिन्होंने अपनी स्टडी कंप्लीट करने के बाद मरिल लिंच कंपनी में एज अ एग्जीक्यूटिव काम किया और वो इतने सक्सेसफुल हो गए थे अपने फाइनेंस करियर में, जिस कारण उन्होंने सिर्फ 40 साल की उम्र में रिटायरमेंट ले लिया। उसके बाद फिर वो चैरिटेबल काम करने लगे, लेकिन उन्होंने बहुत सारा लोन ले रखा था अपने ऊपर, और जब 2008 में मार्केट क्रैश हुआ तो वो बैंकक्रप्ट हो गए। उन्होंने एक इंटरव्यू में ये कहा कि अब मेरे पास कुछ भी नहीं है। ये दो स्टोरीज़ अपने आप में यूनिक हैं, क्योंकि जब हम बात करते हैं डॉक्टर्स की तो उन्हें बहुत ज़्यादा पढ़ाई और प्रैक्टिस करनी पड़ती है जिससे कि वो किसी एक फील्ड में एक्सपर्ट बन सकें। जब हम इंजीनियर्स की बात करते हैं तो उन्हें भी एक्सपर्ट बनने में काफ़ी टाइम लगता है, लेकिन जब बात आती है फाइनेंस की तो इवन हार्वर्ड ग्रेजुएट भी कंगाल हो सकता है और बस एक सफाई कर्मचारी भी करोड़पति बन सकता है।
अगर आपने अब तक हमारे Channel को SUBSCRIBE नहीं किया है तो इससे पहले कि आप वीडियो में खो जाएं, इमीडिएटली Channel को SUBSCRIBE करें और वीडियो को LIKE करें। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकती है। तो आइए दोस्तों जानते हैं वो स्ट्रेटजीज जो ऑथर morgan housel हमें समझाने की कोशिश करते हैं। Strategy number 1, people are not crazy, their financial past history with money shapes their life. यानी कोई भी व्यक्ति किसी भी तरह का फाइनेंशियल डिसीजन लेता है तो ये उसके पास्ट पर डिपेंड करता है और हम पैसे के बारे में क्या सोचते हैं वो बिल्कुल डिफरेंट होता है दुनिया कैसे सोचती है पैसे के बारे में। ऑथर कहते हैं people do crazy things with money but no one is crazy. यानी लोग बहुत सारे गलत डिसीजन लेते हैं पैसों के बारे में, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उन्हें पैसों की समझ नहीं है। हम लोग डिफरेंट जनरेशन्स में पैदा हुए हैं, हमें डिफरेंट सोच रखने वाले पेरेंट्स गाइड करते हैं जिनकी खुद की इनकम डिफरेंट होती है, जो खुद डिफरेंट इकोनॉमी में पैदा हुए हैं। जॉब मार्केट अलग अलग कंट्री की बहुत डिफरेंट होती है और साथ ही साथ लक बहुत बड़ा फैक्टर प्ले करता है किसी की भी लाइफ में। यानी अगर कोई व्यक्ति जो इंडिया में पुअर क्लास फैमिली में पैदा हुआ है उनकी सोच बिल्कुल डिफरेंट होगी अगर हम कंपेयर करें दूसरी फैमिली से जो यूरोप में हाई क्लास में पैदा हुई है। जो गरीबी में पैदा हुए हैं उनके लिए फाइनेंशियल रिस्क लेना मुश्किल है कंपेयर करें उस व्यक्ति से जो एक हाई क्लास फैमिली से बिलोंग करता है और वो अच्छे पैसे कमाता है। वो शायद अपने पैसों के साथ रिस्क ले सकता है, लेकिन एक गरीब व्यक्ति नहीं ले सकता। अगर आप उस जनरेशन में पैदा हुए हो जहां पर इंडिया की इकोनॉमी बहुत ज़्यादा वीक थी और इन्फ्लेशन भी काफ़ी हाई था, तो शायद आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट ना करो। कंपेयर करें आज की इकोनॉमी से जहां पर ज़्यादा से ज़्यादा लोग स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने में इंटरेस्टेड हैं, तो इससे हमें एक बहुत ही यूनिक पॉइंट ऑफ व्यू समझ में आता है कि कोई भी व्यक्ति गलत नहीं है, क्योंकि जो भी फाइनेंशियल डिसीज़न वो लेते हैं उनके लिए वो परफेक्ट डिसीज़न होता है, जिससे शायद आप एग्री ना हो क्योंकि दोनों के एक्सपीरियंस डिफरेंट हैं पैसों के मामले में। अमेरिका में सबसे ज़्यादा पैसे लोग लॉटरी टिकट में स्पेंड करते हैं, जो movies, video game, sport event और बुक्स को कंबाइन करने के बाद भी लॉटरी टिकट में ज़्यादा पैसे स्पेंड होते हैं। और आप शायद ये नंबर सुनकर थोड़ा चौंक भी जाओ। ऑन एन एवरेज एक अमेरिकन $412 स्पेंड करता है लॉटरी टिकट पे, जो इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट होने के बाद 30,000 रुपये बनते हैं। यानी 40% से ज़्यादा अमेरिकन्स के पास $400 की इमरजेंसी फ़ंड भी नहीं होती है, लेकिन वो $412 लॉटरी टिकट पर स्पेंड करते हैं। ये बहुत ही यूनिक है। इतने सारे अमेरिकन्स एक ऐसी जगह पर पैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं जिसमें जीतने के चांस बिल्कुल ही कम हैं। शायद 10 लाख में एक व्यक्ति लॉटरी जीतता हो। लेकिन उन लोगों के इंटरव्यू लेने के बाद जो कंक्लूज़न निकला, क्यों इतने लोग लॉटरी टिकट पे अपने पैसे स्पेंड करते हैं, क्योंकि उन्हें ये लगता है कि वो जो भी जॉब कर रहे हैं वो लॉन्ग टर्म करने से भी वो अमीर नहीं बन सकते और ना ही उनके पास ऐसा अनोखा आइडिया है या स्किल है जो उन्हें मिलियनर बना सके। मोस्ट ऑफ the time वो paycheck to paycheck survive करते हैं, जिसका मतलब होता है जितनी इनकम है उतने ही खर्चे हैं। अगर वो एक महीना काम ना करें तो शायद वो बिल्कुल रोड पर आ जाएंगे। इसलिए लॉटरी टिकट उनके लिए एक पॉजिटिव सपना है जो उन्हें ये बिलीव कराता है कि वो अपनी इस गरीबी से आज़ाद हो सकते हैं। हो सकता है कि आप इससे एग्री ना हो क्योंकि आपकी फाइनेंशियल नॉलेज और एक्सपीरियंस अलग है बाकी लोगों से। ऑथर इसलिए हमें कहते हैं कि किसी को भी जज नहीं करना चाहिए क्योंकि उनकी फाइनेंशियल एजुकेशन आपसे बहुत डिफरेंट है और आपको जो पता है पैसों के बारे में शायद उन्हें नहीं पता है और जो उन्हें पता है वो शायद आपको नहीं पता है। Strategy number 2, importance of luck and risk to achieve financial success. Author कहते हैं कि लक और रिस्क दोनों भाई हैं। ये दोनों एक ऐसी सच्चाई है जिस पर हमें बिलीव करना होगा क्योंकि ये दोनों ही मैटर करते हैं एक व्यक्ति के हार्डवर्क पर। जैसे ऑथर बिल गेट्स की स्टोरी शेयर करते हैं कि कैसे बिल गेट्स सक्सेसफुल बने। बिल गेट्स एक लौते हाई स्कूल में पढ़ रहे थे पूरी दुनिया में जिसके पास एक कंप्यूटर था। 1968 में स्कूल का नाम था लेक साइड स्कूल, जो सियाटल में है, जो एक सिटी है वॉशिंगटन में, जिसके teacher Bill Dougall World War II के नेवी पायलट थे। उस स्कूल में वो मैथ और साइंस पढ़ाया करते थे। उनका ये मानना था कि किताबी नॉलेज तो ठीक है, लेकिन एक व्यक्ति तभी स्किल्ड बनता है जब उसके पास प्रैक्टिकल नॉलेज और एक्सपीरियंस भी हो। तो उन्होंने अपने प्रिंसिपल से बात करके एक टेलीटाइप मॉडल 30 कंप्यूटर लिया। पूरे यूएस के कॉलेजेस में भी इतना एडवांस कंप्यूटर नहीं था जो बिल गेट्स के स्कूल में था, जिसके कारण जब वो क्लास 8 में थे तभी वो अपने फ्रेंड पॉल एलन के साथ एक्सपर्ट बन गए थे कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में। और आज माइक्रोसॉफ्ट कंपनी एक ट्रिलियन डॉलर कंपनी बन चुकी है, जिसे उन्होंने अपने फ्रेंड पॉल एलन के साथ शुरू किया था। अगर हम सर्वे करें तो 1968 में 303 मिलियन हाई स्कूल एज बच्चे थे पूरी दुनिया में, जिसमें से 18 मिलियन स्टूडेंट्स थे यूएस में। उन 18 मिलियन बच्चों में 300 बच्चे लेक साइड स्कूल में पढ़ते थे। तो हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि 303 मिलियन में से सिर्फ 300 बच्चों के पास ही एक्सेस था एक कंप्यूटर का, यानी एक बच्चा 1 मिलियन में कंप्यूटर यूज़ कर सकता था और बिल गेट्स उन्हीं 300 बच्चों में से थे। तो यहाँ पर लक डेफिनेटली मैटर करता है। और बिल गेट्स ये कहते हैं कि अगर मेरे स्कूल में कंप्यूटर नहीं होता तो आज माइक्रोसॉफ्ट कंपनी भी नहीं होती। तो ऑथर हमें ये कहते हैं कि किसी की भी फाइनेंशियल सिचुएशन को कभी भी जज नहीं करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि उन्हें कभी वो अपॉर्चुनिटी ही नहीं मिली जिससे वो अमीर बन सकें, और जो व्यक्ति अभी अमीर हैं उन्होंने उस अपॉर्चुनिटी को सही से इस्तेमाल किया जिससे उन्हें सक्सेस मिली। लेकिन किसी को भी कभी भी अपने पैसों पर घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि लक का दूसरा भाई है रिस्क। तो कभी भी उस व्यक्ति के साथ ऐसा हो सकता है जिससे वो अपने सारे पैसे गंवा सकता है। उसी तरह अगर आप अभी फाइनेंशियल सिक्योर नहीं हैं तो आपको निराश भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसमें आपकी कोई गलती नहीं है।
लेकिन साथ ही साथ आपको आने वाले टाइम के लिए बिल्कुल तैयार रहना होगा, जिससे कि आपको कोई अपॉर्चुनिटी मिले तो उसे आप कैपिटलाइज कर सकें। Strategy number 3, confounding compounding, how Warren Buffett become billionaire, यानी कंपाउंडिंग की पावर से कैसे वॉरेन बफेट बिलियनर बन गए। ऑथर कहते हैं कि हमारी नॉलेज अभी अर्थ के बारे में बहुत ही अर्ली स्टेज में है। 19th century के बाद ही साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया अर्थ पूरे तरीके से कई बार आइस से कवर्ड था, और ऐसा एक बार नहीं बल्कि कुल 5 बार हुआ था, जिसमें अर्थ हज़ारों सालों तक सिर्फ और सिर्फ आइस में कवर्ड था और फिर मेल्ट हुआ और फिर से आइस में फ्रीज हो गया था। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि पूरी दुनिया को आइस से फ्रीज करने में कितना स्ट्रॉन्ग फोर्स चाहिए और कितना हीट चाहिए उसी फ्रीज्ड आइस को मेल्ट करने के लिए। अर्ली 19 में एक सर्बियन साइंटिस्ट जिनका नाम था मिलुटिन मिलानकोविक, उन्होंने ये कहा था कि ग्रेविटेशनल पुल सूरज और चांद को डायरेक्टली इफेक्ट करता है पृथ्वी की मोशन और टिल्ट के ऊपर। इससे ये होता है कि पृथ्वी सूरज की ओर टिल्ट करेगा या फिर सूरज से दूर टिल्ट करेगा, और इन साइकिल्स के दौरान जो हज़ारों सालों तक चलता था वो पृथ्वी को फ्रीज या मेल्ट कर देता था। अगर पृथ्वी का हेमिस्फीयर सन के पास जाए और या फिर उससे दूर जाए। रशियन मेट्रोलॉजिस्ट जिनका नाम था व्लादिमीर कोपेन ने मिलुटिन मिलानकोविक के थ्योरी के ऊपर डीप में रिसर्च किया और उनका कंक्लूजन ये था कि पृथ्वी ठंड के मौसम में ज़्यादा ठंड के कारण फुली आइस से कवर्ड नहीं हुआ, बल्कि ठंडे गर्मियों के मौसम के दौरान जो आइस पहले से फ्रीज हो चुकी थी उसके मेल्ट ना होने के कारण ही पूरा अर्थ कई बार आइस से कवर्ड हो चुका था और जिसे मेल्ट करने में और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हीट चाहिए थी जो अर्थ नहीं कर पाया। तो मेरा आपको ये फैक्ट समझाने का मतलब यही था कि कोई भी चीज़ शुरुआत में छोटी होती है, लेकिन वक्त के साथ वही चीज़ स्ट्रॉन्ग और स्टेबल होने लगती है। इसी को कहते हैं कंपाउंडिंग। इसमें आपके साल के इंटरेस्ट आपके फंड के साथ ऐड हो जाते हैं। उससे ये होता है कि नेक्स्ट ईयर आपके फंड के साथ जो इंटरेस्ट जो आपने ऐड किया था उस पर आपको इंटरेस्ट मिलने लगता है। ऑथर कहते हैं कि वॉरेन बफेट पे 200 से ज़्यादा बुक्स लिखी गई हैं कि वो कैसे अमीर बने, लेकिन एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैक्सिमम लोग भूल जाते हैं कि वॉरेन बफेट सिर्फ एक कमाल के इन्वेस्टर नहीं हैं, बल्कि वो एक कमाल के इन्वेस्टर हैं जब से वो 10 साल के थे। Main success factor Warren Buffett का यही है कि वो पिछले 70-80 साल से इन्वेस्टिंग कर रहे हैं और वो बहुत ही अच्छे तरीके से स्टॉक्स को पिक करते हैं। अगर उन्होंने सिर्फ 30 साल की उम्र से इन्वेस्टिंग शुरू करी होती और 60 साल की उम्र में आकर उन्होंने रिटायरमेंट ले लिया होता तो उनकी कुल नेटवर्थ होती $12 मिलियन, लेकिन उनकी नेटवर्थ है $84.6 बिलियन।
जिसमें से 81.5 बिलियन डॉलर तो उन्होंने 60 की उम्र के बाद कमाए हैं। ऑथर कहते हैं कि his skill is investing but the secret is time, यानी उनकी काबिलियत थी इन्वेस्टिंग लेकिन उनका सीक्रेट और सक्सेस था उनका टाइम। ऑथर ये कहते हैं कि वॉरेन बफेट सबसे अमीर इन्वेस्टर हैं लेकिन सबसे ग्रेटेस्ट नहीं हैं, क्योंकि अगर हम एवरेज एनुअल रिटर्न को कैलकुलेट करें तो जिम सीमंस उनसे भी बेहतर इन्वेस्टर हैं, क्योंकि उनके पैसे 66% कंपाउंड हुए हैं एनुअली 1988 से, जबकि वॉरेन बफेट का एवरेज एनुअल रिटर्न 22% रहा है, जो 1/3 है जिम सीमंस से। लेकिन जिम सीमंस की नेटवर्थ अभी है 23.6 बिलियन डॉलर, जो ऑलमोस्ट 70% कम है वॉरेन बफेट से। आपको पता है जिम सीमंस सबसे अमीर इन्वेस्टर क्यों नहीं बने? क्योंकि उन्होंने इन्वेस्टिंग की शुरुआत ही की जब वो 50 साल के थे। तो मेरा पॉइंट यही था कि अर्थ की आइस एज और जिम सीमंस के एग्जाम्पल से कि हम हमेशा सोचते हैं कि कैसे हमें बेहतर रिटर्न मिले, लेकिन आप एक चीज़ को नज़रअंदाज करते हो, वो है टाइम। इसीलिए अगर आप अभी 20 या 30 की एज में हो तो आपके लिए एक सबसे बेस्ट तरीका है अमीर बनने का, वो है अभी से आपको थोड़ा थोड़ा इन्वेस्टिंग करना शुरू करना चाहिए। शुरुआत में नंबर्स के पीछे ना जाएं, बल्कि फोकस्ड रहें लॉन्ग टर्म के ऊपर। Strategy number 4, dangers of not having enough money. Rajat Gupta Kolkata के एक चौल में पैदा हुए थे और उनकी परवरिश एक अनाथ आश्रम में हुई थी। उन्होंने अपने करियर में जो भी अचीव किया वो एक सपने से कम नहीं है। जब वो 40 साल के थे तो वो मैकेंसी कंपनी के CEO थे, जो पूरी दुनिया की सबसे प्रेस्टिजियस कंसल्टेंटिंग कंपनी है। वहाँ से रिटायर होने के बाद उन्होंने यूनाइटेड नेशन और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जैसी इंटरनेशनल कंपनीज में भी काम किया और साथ ही साथ उन्होंने बिल गेट्स के साथ काफ़ी चैरिटेबल काम भी किए और वो बहुत सारी पब्लिक कंपनीज के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भी थे। यानी रजत एक चौल में पैदा हुए थे और वहाँ से उन्होंने बहुत स्ट्रगल किया और उन्हें काफ़ी सक्सेस भी मिली, जिससे वो one of the most successful businessman की लिस्ट में आ गए थे। 2008 में उनकी नेटवर्थ थी 100 मिलियन डॉलर, लेकिन 2008 में रजत को जेल हो गई गोल्डमैन सैच क्राइसिस केस की वजह से, जिस कारण उनका करियर, मनी और रेपुटेशन बर्बाद हो गई। और ऑथर कहते हैं कि रजत ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि he had no sense of enough, यानी वो संतुष्ट नहीं हो पाए थे अपने पैसों से। इसलिए कहते हैं कि सबसे मुश्किल फाइनेंशियल स्किल है अपनी एक्सपेक्टेशन को कम करना पैसों के मामले में। अगर आपको खुश रहना है तो ऑथर कहते हैं कि अगर आप एक मोर मनी मेंटेलिटी में फंस गए तो आपके पास चाहे कितने भी पैसे हों, उससे आप कभी खुश नहीं हो सकते। सोशल कंपैरिजन ही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है यहाँ। तो इस कॉन्सेप्ट से मैंने ये सीखा, जब जितनी ज़रूरत है उतने पैसे कमा लेने के बाद खुश रहने पर फोकस करना चाहिए, ना कि ज़्यादा पैसे के पीछे भागना चाहिए, क्योंकि ये एक ऐसी रेस है जिसका कभी भी फिनिशिंग पॉइंट है ही नहीं। Strategy number 5, getting wealthy versus staying wealthy.
हज़ारों तरीके हैं अमीर बनने के और हज़ारों बुक्स भी अवेलेबल हैं कि कैसे अमीर बन सकते हैं, लेकिन ऑथर कहते हैं कि बहुत बड़ा डिफरेंस है अमीर बनने में और लगातार अमीर रहने में। यहाँ ऑथर दो इन्वेस्टर की स्टोरी शेयर करते हैं कि क्यों अमीर रहना मुश्किल है अमीर बनने से। Jesse Livermore greatest stock market trader थे अपने वक्त के। उनका जन्म 1877 में हुआ था और वो एक प्रोफेशनल ट्रेडर बन गए थे जब मैक्सिमम लोगों को पता भी नहीं था कि स्टॉक मार्केट नाम की कोई चीज़ एग्जिस्ट भी करती है। 30 साल की एज तक उनका नेटवर्थ बन गया था $100 मिलियन से भी ज़्यादा। 1929 अक्टूबर में जब मार्केट क्रैश हुआ तो मैक्सिमम शेयर्स की वैल्यू 75% से भी कम हो गई थी और ये चीज़ लिवरमोर ने पहले से ही गैस कर ली थी, जिस कारण मार्केट क्रैश होने से पहले ही उन्होंने अपने सारे शेयर्स बेच दिए। इससे ये हुआ कि उन्होंने $3 बिलियन सिर्फ एक दिन में कमाए और one of the most richest man बन गए। और वहीं एक इन्वेस्टर थे अब्राहम जर्मन स्काई के नाम से, जो एक मल्टी मिलियनर और रियल एस्टेट डेवलपर थे, जिन्होंने 1920 में बहुत सारे पैसे कमाए थे और उस वक्त की इकोनॉमी काफ़ी बूम स्टेज में थी। तो बाकी बिजनेसमैन की तरह उन्होंने भी अपने सारे पैसे स्टॉक मार्केट में लगा दिए थे और जब मार्केट क्रैश हुआ तो वो ये सदमा सह नहीं पाए और उन्होंने सुसाइड कर ली। तो अक्टूबर 1929 के मार्केट क्रैश ने जेसी लिवरमोर को रिचेस्ट मैन बना दिया पूरी दुनिया में और वहीं अब्राहम जर्मन स्काई ने अपनी जान दे दी। इस इंसिडेंट के बाद जेसी लिवरमोर को बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस आ गया अपने ऊपर और उन्होंने फिर से अपने सारे पैसे स्टॉक मार्केट में लगा दिए और उन्होंने बहुत सारा पैसा लोगों से उधार ले लिया था। लेकिन 1933 में उन्होंने अपने सारे पैसे गंवा दिए स्टॉक मार्केट में और उन्होंने भी अब्राहम जर्मन स्काई की तरह सुसाइड कर ली। तो ऑथर कहते हैं कि जेसी लिवरमोर और अब्राहम जर्मन स्काई अमीर बनने में काफ़ी अच्छे थे, लेकिन अमीर बने रहने में दोनों ही फेल हुए। पैसे कमाना मुश्किल है, लेकिन लगातार पैसे कमाते रहना उससे भी ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। ऑथर कहते हैं अगर उन्हें पैसों को एक सिंगल वर्ड में डिफ़ाइन करना है तो उसे वो सर्वाइवल के नाम से डिफ़ाइन करेंगे। वैसे पैसे कमाने के लिए आपको रिस्क लेना पड़ेगा और एक पॉजिटिव माइंडसेट रखना पड़ेगा और साथ ही साथ मार्केट में उतरना पड़ेगा। यहाँ ऑथर लॉन्ग टर्म सर्वाइवल पर फोकस करने को कहते हैं, जिसमें कई बार मार्केट में अप डाउन होगा ही, लेकिन आपको एक लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी के साथ आगे बढ़ना होगा। और इसको करने के लिए 3 सिंपल मेथड्स हैं। पहला है do not focus on higher return, focus on being financially unbreakable. दूसरा है plan that everything will not happen accordingly to your plan. तीसरा है build a personality which is both optimistic and paranoid about the future. Author कहते हैं कि हमें ऑप्टिमिस्टिक तो होना ही चाहिए कि जिससे आपने जो भी इन्वेस्ट किया है वो अच्छा रिटर्न लेके देगा, लेकिन ऑप्टिमिज्म में आपको रियलिस्टिक भी होना पड़ेगा कि अगर सक्सेस नहीं भी मिली और अगर आपको फेलियर भी मिला तो उससे आप अपनी ज़िंदगी में कुछ इफ़ेक्ट नहीं आने देंगे।
Thank you दोस्तों, I hope ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इमीडिएटली चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और कमेंट भी कर दें, इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो दूसरे लोगों को भी हेल्प कर सकती है तो सबके साथ ये वीडियो शेयर भी करें। जल्दी मिलेंगे और भी अच्छी वीडियो के साथ। Thank you so much.